Hello everyone and welcome back in my YouTube channel Chempariksha. आज हम पढ़ने वाले हैं methods of preparation of alcohols. तो methods of preparation of alcohols में हमें सबसे पहला देखना है कि alcohols को हम हेलो एल्केन से कैसे बना सकते हैं। तो ये हम पढ़ चुके हैं पहले भी, सो अभी आपको रिवाइज करने में इजी होगा। अगर हमारे पास है जैसे कि कोई भी अल्काइल हैलाइड आर एक्स, अगर हमें इसे बनाना हो alcohol तो हम इसे कैसे बनाएंगे, हमने ये किया हुआ है, याद कीजिए। तब हमने डाला था इसमें एक्वस के ओ एच। ये सारी बातें जो हैं एक दूसरे चैप्टर से जो है लिंक्ड है, ठीक है। तो इसीलिए इन सारे चैप्टर्स को एक साथ पढ़िएगा, तभी आपको ज़्यादा अच्छे से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री समझ में आएगी। ऑल राइट, एक्वस के ओ एच डालते ही क्या होता है, एक्वस के ओ एच या फिर एक्वस एन ए ओ एच दोनों ही डाल सकते हैं आप। दोनों की प्रॉपर्टीज़, क्योंकि के और एन की जो सोडियम और पोटेशियम है दोनों की प्रॉपर्टीज़ जो होती है एक जैसी हो सकती हैं, इसीलिए हम क्या करते हैं, या तो हम पोटेशियम डाल सकते हैं या तो हम सोडियम का हाइड्रोक्साइड डाल सकते हैं। तो एक्वस के ओ एच हमने डाला यहाँ पर, अल्कोहलिक नहीं डालना है, यहाँ पर कौन सा डालना है, एक्वस डालना है। जब हमने एक्वस इसमें डाला तो क्या होगा, ये ब्रेकडाउन होगा, यहाँ पर ये बॉन्ड है ये टूटेगा और ये बन जाएगा नेगेटिव और ये बन जाएगा पॉजिटिव, ठीक है। अब यहाँ पे के और ओ एच है, के हमेशा बनता है पॉजिटिव और ओ एच बनता है हमेशा नेगेटिव। ऑलराइट, इतना हो गया। अब, अब क्या करना है, सिंपल पॉजिटिव वाले को नेगेटिव के पास और नेगेटिव वाले को पॉजिटिव के पास भेज रहे हैं। और क्या बन गया हमारे पास, अब आर जो है ओ एच के साथ बनाएगा आर ओ एच प्लस ये जो एक्स है के के साथ मिलके बनाएगा के एक्स, ठीक है। आर ओ एच क्या है हमारा, alcohol जो कि हमें बनाना था, ठीक है। और ये है हमारे पास कोई भी के की हलाइड है, पोटेशियम की हलाइड, ठीक है। अब हम देखेंगे इसका एग्जाम्पल। एग्जाम्पल के लिए आप ले लीजिए C H three C H C H three और यहाँ पर है सी एल है, ठीक है, प्लस एक्वस एन ए ओ एच डाल लेते हैं अभी, एक्वस एन ए ओ एच। यहाँ पर देखिए ये वाला बॉन्ड टूटेगा सी एल पे और सी एल हो जाएगा नेगेटिव, सी एच हो जाएगा पॉजिटिव, क्योंकि उसने अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज कर लिए हैं और सी एल अपना इलेक्ट्रॉन्स लेके नेगेटिव हो चुका है। यहाँ एन ए हो जाएगा पॉजिटिव और ओ एच हो जाएगा नेगेटिव। ओके, अब क्या होगा यहाँ पर, अब बन जाएंगे bonds C H three C H positive है तो नेगेटिव के पास जाएगा ये, यानी कि यहाँ पे जाएगा ओ एच और C H three as it is. अब ये जो एन ए है वो जाएगा सी एल के पास।
तो ये क्या हो जाएगा? N A C L okay अब ये जो ओ OH है, वो जिस भी कार्बन से अटैच है, ये वाला फर्दर दो कार्बन से, कार्बन की चेन से अटैच है तो इसे हम क्या बोलते हैं? कॉमन नेम में हम इसे बोलते हैं आइसो प्रोपाइल alcohol ठीक है? आइसोप्रोपाइल alcohol ठीक है? इतना समझ में आ गया आपको। और ये क्या होगा? ये वाला, ये भी सेम नेम होगा इसका नाम भी आइसोप्रोपाइल बस ये क्या हो जाएगा? क्लोराइड ग्रुप है इसमें तो क्लोराइड हो जाएगा ये, ठीक है? इतना समझ में आ गया आपको। अब हम देखेंगे by reduction of aldehyde and ketones ठीक है? अगर हमें alcohol बनाना है तो अगर हम कर देते हैं रिडक्शन अल्डिहाइड का और कीटोन का, तब भी हमें क्या मिल जाएगा? alcohol मिल जाएगा। अब ये जो अल्डिहाइड और कीटोन होते हैं, इनमें एक चीज़ कॉमन है which is carbonyl compounds कि ये दोनों हैं कार्बोनाइल कंपाउंड्स हैं जिनमें कार्बोनाइल ग्रुप है C double bond O group है तो उसे हम क्या बोलते हैं? कार्बोनाइल ग्रुप कहते हैं। अब ये दोनों के पास एल्डिहाइड यानी कि सी एच ये है हमारे पास एल्डिहाइड और कीटोन होता है सी डबल बॉन्ड ओ और इस तरफ़ आर की कोई चेन होगी और इस तरफ़ भी कोई आर की चेन होगी, है ना? ये होता है हमारे पास कीटोन और ये होता है एल्डिहाइड। तो कीटोन में भी C double bond O group आता है और अल्डिहाइड में भी C double bond O group आता है। सो इनकी कुछ कुछ प्रॉपर्टीज़ जो होंगी एक जैसी होंगी, क्योंकि इसमें क्या है, कार्बोनाइल ग्रुप आता है। ओके तो ये दोनों क्या है, कार्बोनाइल कंपाउंड्स हैं। अगर हम इनका रिडक्शन कर दें तो क्या होगा हमारे पास, अल्डिहाइड और कीटोन से मिलकर के, अल्डिहाइड और कीटोन दोनों ही रिड्यूस होकर के हमें alcohol देंगे। ओके, जैसे हमने लिया R C H double bond O जो कि है एक अल्डिहाइड, और उसका डबल बॉन्ड हमें शो करना पड़ेगा ऑक्सीजन के साथ। ठीक है, अब इसका हमें करवाना है रिडक्शन। सो रिडक्शन के लिए हम यूज़ करेंगे reducing agent L I A L H four. ठीक है, L I L H four और L I B H four ये सब हम पहले भी पढ़ चुके हैं। जब हमने देखा था, हम करवा रहे थे रिडक्शन ऑफ साइनाइड, साइनाइड का रिडक्शन करा रहे थे, तब हमने देखे थे तीन तरह की रिडक्शन हमने करवाई थी उसमें। ठीक है, तो हमने रिड्यूसिंग एजेंट्स के नाम भी वहाँ पे पढ़े थे, L I B H four हम देख रहे थे वहाँ पे, L I L H four दोनों ही हमने वहाँ पे पढ़े थे। तो जिस तरह aqueous N A O H, aqueous B, aqueous K O H है, उसी तरह यहाँ पे जो बी है और ए एल है दोनों ही एक ग्रुप में आते हैं, तो एक जैसी प्रॉपर्टी शो करेंगे और एक जैसे ही रिडक्शन करवाएंगे। ओके, तो अब देखिए यहाँ पर रिडक्शन कराते टाइम ये देंगे हाइड्रोजन, यहाँ पे एच फोर है इसके पास है तो दो हाइड्रोजन ये देगा, प्रोवाइड करवाएगा। इससे क्या होगा, यहाँ पर जो ये कार्बन है वहाँ कर लीजिए इसको और इस ऑक्सीजन को, दोनों को ही एक एक हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा, तभी तो रिडक्शन होगा, है ना। और यहाँ पे जो डबल बॉन्ड है वो टूट जाएगा और तब जा कर के एक एक हाइड्रोजन दोनों के पास आएंगे और ये बन जाएगा आर, एक हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएगा अब, तो ये हो जाएगा सी एच टू और ये बॉन्ड सिंगल हो जाएगा और ओ एच। ठीक है, ये बन गया हमारे पास alcohol.
ओके, तो ये था इतना सिंपल सा। तो ये alcohol कितने डिग्री का बना है? वन डिग्री alcohol बना है, है ना। सिंपल जो जिस भी कार्बन से अटैच है उससे आर ग्रुप अटैच है, यानी कि कोई एक कार्बन की उसके बाद कितनी भी चेन हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, एक अल्काइल ग्रुप की चेन है इसमें, तो इसका मतलब ये वन डिग्री alcohol है। ओके, उसी तरह एक और देखते हैं, C H three C H double bond O, इसमें हम यूज़ करेंगे फिर से L I B H four, C H three C H double bond O, यानी कि दो कार्बन का अल्डिहाइड। तो इसे हम क्या बोलते हैं? इसे हम कहते हैं acetaldehyde. Acetaldehyde, acid word हमेशा यूज़ करते हैं हम दो कार्बन के लिए, एसिटिक एसिड जैसे है, दो कार्बन की एसिटिक एसिड, एसिड है ना। और जिस तरह हमारे पास एसीटोन है उसी में भी क्या है, दो कार्बन का कीटोन, तीन कार्बन का सॉरी, क्योंकि वो है उसमें एटलीस्ट मिनिमम कार्बन तो तीन होने चाहिए तब जाकर के वो कीटोन बनेगा, ठीक है। तो एसीटोन हो गया, ये एसिड वर्ड जो है दो कार्बन के लिए हम बार बार यूज़ करेंगे। इसका नाम हो जाएगा इथेनल IUPAC में। ये डबल बॉन्ड क्या होगा, यहाँ पर डबल बॉन्ड फिर से टूटेगा, ये वाला कार्बन मार्क कर लीजिए, ये वाला ऑक्सीजन मार्क कर लीजिए, इनके अराउंड क्या होगा, ये डबल बॉन्ड टूट जाएगा और दो hydrogen L I B H four provide करवाएगा एज अ रिड्यूसिंग एजेंट। फिर यहाँ क्या होगा, C H three C H, H की जगह अब क्या आ जाएगा, सी एच टू, एक और हाइड्रोजन आ गया है और ये डबल बॉन्ड सिंगल हो जाएगा और ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना लेगा अब, तो ये बन गया हमारे पास alcohol. ये दो कार्बन का alcohol है तो इसका नाम हो जाएगा इथेनॉल, ठीक है, इथेनॉल हो जाएगा। और ये भी क्या है, वन डिग्री कार्बन है, alcohol है। ओके, अब देखेंगे हम एक और, अगर हमारे पास है एरोमेटिक में बेंजीन रिंग है और इसके ऊपर है सी एच ओ, ठीक है, सी एच ओ है और इसका हमने करवा दिया reduction, reduction in presence of A L L I A L H four या फिर बी एच फोर भी ले सकते हैं। ये क्या करेगा, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड करेगा। ओके, ये अब काम आप डायरेक्टली कर लेंगे, ये वाला कार्बन ये वाला ऑक्सीजन मार्क कर लीजिए और दोनों में ही एक एक हाइड्रोजन ऐड ऑन कर दीजिए। ये बन जाएगा अब सी एच, अब क्या हो जाएगा ये सी एच टू हो जाएगा, पहले भी उसके पास एक हाइड्रोजन है और ये ओ क्या होगा, अब सिंगल बॉन्ड हो जाएगा ये वाला बॉन्ड और ये ओ एच के साथ बॉन्ड बनाएगा। तो ये कौन सा कार्बन है, अब इसका नाम IUPAC में क्या हो जाएगा, ठीक है, IUPAC में हम इसे क्या बोलते हैं, बेंजाइल alcohol, ठीक है। हमेशा जब भी बेंजीन के साथ C H two O H group attach हो तो इसे हम क्या बोलते हैं, बेंजाइल alcohol. ये सी एच टू ग्रुप क्या है, बेंजाइलिक ग्रुप है, ठीक है, तो बेंजाइल alcohol ही हो जाएगा। और ये है वन डिग्री alcohol, क्योंकि ये जो कार्बन जिस, जिस भी कार्बन से अटैच है वो डायरेक्टली सिर्फ एक ही कार्बन से अटैच है, वो फर्दर कितने कार्बन से अटैच है उससे हमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। इसका नाम क्या होगा, बेंज, क्योंकि ये बेंजीन है, बेंज अल्डिहाइड, ठीक हो जाएगा बेंज अल्डिहाइड, ठीक है।
अब हम देखेंगे एक नोट करने वाली बात आपने अभी तक देखी होगी, जब भी हमने अल्डिहाइड का रिडक्शन करवाया, चाहे वो बेंजल्डिहाइड हो या फिर नॉर्मल अल्डिहाइड हो, तो वहाँ पर क्या मिला हमें, one degree, one degree alcohol मिला। तो हमेशा जब भी हम अल्डिहाइड से रिडक्शन करवाएँगे तो हमें हमेशा वन डिग्री alcohol मिलेगा, क्योंकि हम जानते हैं कि C double bond H group हमेशा लगेगा एक तरफ, है ना, तो वो सिर्फ एक ही कार्बन से बॉन्ड बना पाएगा, है ना। तो इसीलिए जब ये टूटेगा, ये जब टूटेगा तब ये वन डिग्री alcohol ही बनाएगा, है ना, ये वन डिग्री alcohol बनेगा हमेशा, इसलिए so aldehyde on reduction always get one degree alcohol. उसी तरह वह कीटोन्स हैं। अब कीटोन्स में जब हम रिडक्शन करवाएंगे, देखिए इसकी जनरल रिएक्शन, जैसे कि हमने ले लिया है आर सी आर, बीच में होगा डबल बॉन्ड ओ ग्रुप, ये कोई और भी हो सकता है, है ना, ये एक जैसे भी हो सकते हैं, दोनों अल्काइल ग्रुप्स एक जैसे हो सकते हैं और अलग भी हो सकते हैं, इसीलिए मैं अलग मार्क कर रही हूँ। ओके, अब यहाँ पर हमने यूज़ करना है फिर से reducing agent L I L H four, जो कि प्रोवाइड कराएगा हाइड्रोजन। यहाँ पर भी सेम रिएक्शन होगी, टू एच प्रोवाइड कराएगा ये वाले ऑक्सीजन और ये वाले कार्बन को मार्क कर लीजिए, दोनों में ही क्या होगा, एक एक हाइड्रोजन एड ऑन हो जाएगा, तो ये हो जाएगा सी एच और ये हो जाएगा आर डैश, ठीक है। अब यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हो जाएगा, अब सिंगल बॉन्ड हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा ओ एच, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास alcohol, मगर टू डिग्री alcohol बना है ये, क्योंकि ये जो कार्बन जिस ये जो कार्बन है फर्दर एक दो कार्बन से अटैच है, तो ये बन गया टू डिग्री alcohol. समझ में आया आपको? अब इसकी एक और देख लेते हैं एग्जाम्पल। जैसे कि हमने ले लिया है कोई भी normal C H three C double bond O C H three, ठीक है। मैंने अभी बोला था आपको कि अगर आएगा आपके पास मिनिमम कार्बन का कीटोन यानी कि एसीटोन, तो ये तीन कार्बन का है बट एसिटोन है इसका नाम, है ना, एसीटोन है ये, तीन कार्बन का कीटोन। इसमें भी हम यूज़ करेंगे reducing agent, L I L H four use कर सकते हैं, N A B H four use कर सकते हैं, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पर हम दूसरा यूज़ कर लेते हैं ताकि आपको याद भी हो जाए रिड्यूसिंग एजेंट के name, N A B H four. N A B H four use करने से वही सेम चीज़ होगी, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएंगे, ये वाला कार्बन और ये वाला ऑक्सीजन, दोनों को एक एक हाइड्रोजन मिल जाएंगे। इसी तरह आप करते रहिए और आपका हो जाएगा प्रैक्टिस। सी एच हो जाएगा अब ये, सी एच थ्री हो जाएगा अब ये। ये क्या है, टू डिग्री alcohol है। नाम क्या होगा इसका, इसका नाम हो जाएगा कीटोन है, ओन आएगा, है ना, तीन कार्बन की चेन है, प्रॉप, प्रॉप तीनों ही सिंगल बॉन्ड से अटैच है, प्रोपेन टू ओन, ठीक है। यहाँ हम ई क्यों नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो ओ है वो क्या है, वॉवल है, और वॉवल के यहाँ पर हम यहाँ पे कोई भी यहाँ पे ई नहीं लिखते हैं, ठीक है। समझ में आया आपको, इतना ये समझ में आ गया। अब देखते हैं इसका एक और एग्जाम्पल।
ये देखिए है हमारे पास benzene ring, C double bond O C H three. ये डबल बॉन्ड ऊपर हो साइड में हो, क्या फ़र्क पड़ता है, डबल बॉन्ड सी के साथ ही होना चाहिए, ठीक है। ये क्या हो जाएगा अब, दो कार्बन का कीटोन है और वो अटैच किससे है, फिनाइल ग्रुप से, तो इसे हम क्या बोलेंगे, एसिटोफिनोन, कॉमन नेम में एसिटोफिनोन। ओके, इसको हम लिखेंगे, ये रहा हमारे पास L I L H four reducing agent. फिर से ये क्या कराएगा, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा और ये वाला कार्बन जो होगा, ये वाला और ये वाले ऑक्सीजन के बीच में क्या आएगा, हाइड्रोजन आएंगे। तो अभी क्या बन जाएगा, यहाँ पर है कार्बन सी एच थ्री, अब इसके पास एक और एच आ जाएगा और ये बन जाएगा ओ के साथ हो जाएगा अब ओ एच, ठीक है, ये बन जाएगा। इसका नाम क्या होगा, इसका नाम हो जाएगा, ये फिनाइल है, ऊपर कौन सा ग्रुप है, इथ, तो ये हो जाएगा फिनाइल इथ और ओ एल ऑल जाएगा अब, तो फिनाइल इथेनॉल, ठीक है, क्योंकि अब जो फिनाइल ग्रुप है वो साइड चेन बन चुकी है, क्योंकि ओ एच जो है इस वाली चेन में, तो पेरेंट चेन ये वाली होगी और ये हो जाएगी साइड चेन, इसलिए हमने क्या लिखा, फिनाइल ग्रुप लिखा है। जब भी हमारे पास बेंजीन साइड रिंग में होता है तब उसे हम फिनाइल लिखते हैं, है ना, ये बात तो आपको पता ही होगी, फिनाइल बोलते हैं और ये इथेनॉल हो जाएगा। अब अब एक बात यहाँ भी कॉमन है, जब भी हमने यहाँ पर करवाया इसका रिडक्शन तो हमें क्या देखने को मिला, टू डिग्री alcohol, है ना, टू डिग्री alcohol है ये भी, क्योंकि ये वाला जो कार्बन है जिससे ओ एच अटैच है, ये एक दो कार्बन से अटैच है, है ना, यहाँ पे सिर्फ एक ही कार्बन होगा। यहाँ पर भी क्या हुआ, एक दो कार्बन से अटैच है, इस वाले जो सी है ये दोनों ही कार्बन से अटैच है, ये भी टू डिग्री टू डिग्री बना रहा है। यही बात नोट करके यहाँ पे लिखी हुई है, ketones on reduction always give two degree alcohol. Aldehyde हमेशा वन डिग्री देते हैं, कीटोन हमेशा दो के बीच में लगे होते हैं, इसीलिए हमेशा टू डिग्री alcohol देंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे फ्रॉम कार्बोक्सिलिक एसिड, यानी कि R C O O H, ये होता है कार्बोक्सिलिक एसिड। इसको ओपन कीजिए, R C double bond O single bond O H, ये ओपन स्ट्रक्चर होता है कार्बोक्सिलिक एसिड का, ठीक है, इतना ध्यान रखिएगा। अगर इसकी जनरल रिएक्शन करवाएं, इसका भी रिडक्शन करवाएं, तब क्या होता है, यहाँ देखिए R C double bond O single bond O H, ये हो गया हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड है, सी ए लिख देती हूँ उसको, कार्बोक्सिलिक एसिड है। इसका भी रिडक्शन हम करवाएंगे L I A L H four के साथ, okay, L I L H four के साथ रिडक्शन करने में ये क्या देता है, ये देता है अल्डिहाइड, ठीक है। कैसे दे रहा है मैं आपको समझाती हूँ।
ये दो हाइड्रोजन देगा इसको। दो हाइड्रोजन इन OH के साथ मिलकर के बनाते हैं वाटर, ठीक है। ये वाटर में बनाते हैं मिलकर के, और यहाँ पर जो एक हाइड्रोजन बच गया वो लग जाता है इस वाली जगह में, ठीक है। अगर ये अब यहाँ लग जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, सी डबल बॉन्ड ओ, और यहाँ पर हो जाएगा सिंगल बॉन्ड एच। तो ये क्या बन गया, एक अल्डिहाइड बन गया। तो याद रखिएगा कि कभी भी हम कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन करवाएंगे तो हमेशा क्या बनेगा, अल्डिहाइड बनेगा, ठीक है। अल्डिहाइड बन गया। अब इसका भी क्या होगा, फर्दर हम क्या लाएंगे, रिडक्शन, क्योंकि ये रिडक्शन रुकता नहीं है, हमें और इसका और रिडक्शन हो जाता है। फिर क्या होगा, इस कार्बन और इस ऑक्सीजन का फिर से रिडक्शन हो जाएगा। यहाँ पर हम यहाँ पे यूज़ करेंगे L I L H four, क्योंकि अभी वो सॉल्यूशन में होगा ही L I L H four. तो अब ये क्या बन जाएगा, आर सी एच टू, और यहाँ पर एच एज इट इज़ रहेगा, तो ये हो जाएगा आर सी एच थ्री और यहाँ पे ओ एच, यानी कि वन डिग्री alcohol. और यहाँ पर जितना कार्बन का नंबर शुरू में था उतना ही रहेगा, यानी कि सी एन जितना भी होगा शुरू में उतना ही बाद में रहेगा। अब इसका जो है हम यूज़ करेंगे कन्वर्जन में। जब हम इसे कन्वर्जन में यूज़ करेंगे तब ये हमें जो होगी यूज़फुल होगी, ठीक है। देखिए कन्वर्ट करेंगे हम सबसे पहले एसिटिक एसिड को इथाइल alcohol में। पहले इन दोनों के स्ट्रक्चर बना लीजिएगा हमेशा। देखिए एसिटिक एसिड होता है दो कार्बन की एसिड यानी कार्बोक्सिलिक एसिड, यानी कि C H three C O O H, ये होगी एसिटिक एसिड। इसे हमें कन्वर्ट करना है इथाइल alcohol में। इथाइल यानी कि दो कार्बन का alcohol है ना, इसमें कन्वर्ट करना है। हमें कार्बोक्सिलिक को रिड्यूस करना है और इसे बनाना है alcohol. ये तो हम जानते ही हैं कैसे होता है। हमने लिया है C H three C O H, हम जानते हैं carboxylic acid on reduction gives aldehyde. L I L H four use करेंगे, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएंगे जो कि एच टू ओ निकाल देंगे, है ना, और C H three C H O बन जाएगा। अब ये जो हाइड्रो कार्बन है और ये वाला ऑक्सीजन है, इसका फर्दर फिर से रिडक्शन होगा L I L H four से, और फिर ये बन जाएगा दो हाइड्रोजन फिर से प्रोवाइड होंगे, और ये वाले कार्बन और ये वाले ऑक्सीजन को एक एक मिल जाएंगे हाइड्रोजन्स, तो ये हो जाएगा सी एच टू और ये हो जाएगा ओ एच। ये बन गया हमारे पास इथाइल alcohol. तो इस तरह से हमें बनाना था इथाइल alcohol या फिर इथेनॉल जो कि वन डिग्री का कार्बन है, ठीक है। इतना समझ में आ गया आपको। एक और है, बेंजोइक एसिड को कन्वर्ट करना है बेंजाइल में, ठीक है, यहाँ पे बेंजाइल होगा, बेंजाइल alcohol में। बेंजोइक एसिड क्या होता है? बेंजोइक एसिड यानी कि बेंजीन के ऊपर ओइक एसिड यानी कार्बोक्सिलिक एसिड सी ओ एच, ये है बेंजोइक। और बेंजाइल होता है, बेंजाइलिक ग्रुप होता है सी एच टू और यहाँ पर ओ एच यानी कि alcohol. तो ये हमें कन्वर्ट करना है। तो ये वाला कैसे होगा, यहाँ की क्या करना है, यहाँ पर भी L I L H four use करना है हमें और इसे बनाना है alcohol. अब ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसका हमें करवाना पड़ेगा रिडक्शन, यानी कि हम यूज़ करेंगे इसमें L I A L H four, ये भी दो हाइड्रोजन प्रोवाइड कराएगा, जिससे कि क्या हो जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड एच टू ओ निकाल देगा, ठीक है। अब ये बन जाएगा अल्डिहाइड यानी कि बेंज अल्डिहाइड, बेंजीन की अल्डिहाइड है तो बेंज अल्डिहाइड। इसके नाम भी आपको साथ साथ लिखने चाहिए ताकि आपको नाम भी याद हो जाए अच्छे से। ये था बेंजोइक एसिड। अब इसका अगर हम और रिडक्शन करवा दें L I L H four की प्रेजेंस में, दो हाइड्रोजन प्रोवाइड करवा दें, तो ये क्या बन जाता है, ये बन जाता है बेंजीन, और यहाँ पर इस वाले कार्बन और इस वाले ऑक्सीजन को एक एक हाइड्रोजन मिलेगा। अब ये क्या बन जाएगा, अब सी एच टू और ये ओ एच, तो ये बन गया हमारे पास बेंजाइल, बेंजाइल alcohol, जो कि हमें बनाना था। इजी है, ओके। अब हम देखेंगे नेक्स्ट फ्रॉम ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट। तो ये हम पहले भी कर चुके हैं। ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट का आपके पास डायग्राम ही दिख रहा होगा आपको, ठीक है। ये होता है ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट जब बन जाता है आर एम जी एक्स, तो कुछ इस तरह से दिखाई देता है ये, ठीक है। ओके, तो अब ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट से हमें बनाना है और हम जानते हैं ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट क्या होता है, आर एम जी एक्स, ठीक है। अगर एलिफेटिक है तो, अगर एरोमेटिक है तो ए आर अराइल ग्रुप और एम जी एक्स होगा, है ना। इतना समझ में आ गया आपको। तो ये क्या होगा, ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट होगा। इसका अगर हम रिएक्शन करवा दें अल्डिहाइड या कीटोन से, तब क्या होगा, देखते हैं इसके रिएक्शन को, जनरल रिएक्शन। ओके, ये देखिए आप ध्यान से यहाँ पे, ये है हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ, ये वाला कार्बोनाइल ग्रुप हमें सिर्फ हमें सी डबल बॉन्ड ओ से मतलब है क्योंकि रिएक्शन इसी में होगी, ठीक है। यहाँ चाहे फिर दोनों ही कार्बो, यहाँ पे कार्बन हो या फिर एक कार्बन हो और दूसरा क्या हो, हाइड्रोजन से अटैच हो, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर अगर हमने डाल दिया आर एम जी एक्स तो क्या होता है, ये आर एम जी एक्स टूटता है, हम जानते हैं पॉजिटिव कौन बनता है नेगेटिव कौन बनता है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट में एम जी जो होता है वो बनता है पॉजिटिव, बीइंग मेटल हमेशा करेगा इलेक्ट्रॉन्स देने का काम, तो ये पॉजिटिव हो जाएगा और ये हो जाएगा negative comparatively to the metal M G. Okay, अब यहाँ पर डबल बॉन्ड आया है, ये भी टूट जाता है किसकी तरफ, ऑक्सीजन, क्योंकि ये है मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन कार्बन, तो कार्बन बन जाएगा पॉजिटिव। अब तो आपको दिख रहा होगा कौन सा कहाँ जाएगा, है ना।
यहाँ पर जो ये कार्बन वाला है सी, ओके, ये बॉन्ड तो हो गया है अभी टूट, सिंगल बॉन्ड हो गया अब ये, है ना। यहाँ पर लिख देती हूँ मैं इसके लिए आपको, ये सिंगल बॉन्ड हो गया है। अब यहाँ पर क्या होगा, ओ रहेगा, ओके, क्योंकि अभी एक ही बॉन्ड टूटा है। और ये जो ओ होगा किसके साथ अटैच होगा, ये अटैच होगा एम जी एक्स के साथ, क्योंकि ये पॉजिटिव है, है ना। अब ये जो सी है ये भी तो नेगेटिव हुआ था, इसके साथ एक आर ग्रुप जुड़ जाएगा। यहाँ पर आप एक आर ग्रुप जोड़ लीजिए तो ये बन जाएगा अब आर और ओ एम जी एक्स, ये बन जाएगा, ठीक है। इसे हम कहते हैं, ये एक्चुअली बीच का प्रोडक्ट होता है, ठीक है, इसीलिए हम इसे बोलते हैं एडिशनल प्रोडक्ट, एडक्ट, एडक्ट बन जाता है एक, ओके, क्योंकि ये जो है प्रोडक्ट के बीच में बनता है, रिएक्शन जो हो रही होती है उसके प्रोडक्ट बनने के बीच में बनता है ये, और ये फटाफट क्या हो जाता है, फटाफट टूट जाता है जैसे ही हम इसका हाइड्रोलिसिस कराते हैं। हाइड्रोलिसिस हमने करवाया था एच ओ एच का, और उसके साथ हम हमेशा डालते हैं एच आयंस टू न्यूट्रलाइज। जब हमने एच ओ एच डाल दिया तो ओ जो होगा वो किसमें टूट जाएगा अब, ओ नेगेटिव में, और ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, पॉजिटिव पार्ट में टूट जाएगा, है ना। अभी देखो कैसे होगा, यहाँ देखिए ध्यान से, यहाँ पर आर सी, ठीक है, इतना हो जाएगा सी, और ये जो बॉन्ड्स कुछ भी हो सकते हैं, वो कीटोन के भी हो सकते हैं, एल्डिहाइड के भी हो सकते हैं, इसलिए सिर्फ फ्रेंड्स में बताया है। ये बन जाएगा अब ओ नेगेटिव, है ना, ओ नेगेटिव बन जाएगा। और यहाँ पर क्या हो जाएगा अब, यहाँ पर एम जी एक्स की जगह कौन जुड़ जाएगा, एच वाला पार्ट, क्योंकि ये पॉजिटिव है, तो ये क्या बन गया, alcohol, ठीक है, इस तरह से बन जाएगा ये alcohol containing greater number of carbons, क्योंकि यहाँ पर शुरू में थे, यहाँ पे कितने कार्बन थे, यहाँ पे सिर्फ एक ही कार्बन था, और उसके अलावा अगर कोई और होते तो उतने मिला करके ये इतने कार्बन होते। अगर आपके पास सिर्फ एक कार्बन होता तो एक कार्बन के बाद हमने अल्काइल की चेन जोड़ दी, है ना, तो वो क्या बन गए ज़्यादा। अब उसके बाद क्या होगा, ज़्यादा कार्बन का नंबर भी बढ़ जाएगा, ये आप यहाँ पर नोटिस कीजिए। इसलिए मैं बोल रही थी आपको ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट का हम बहुत बार यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ से बहुत सी चीज़ें बन सकती हैं, ठीक है। अभी हमें यही करना है, हमें alcohol बना करके बहुत सी चीज़ें हमें बनानी है। देखिए अगर कन्वर्जन में आता है, how will you convert formaldehyde to ethyl alcohol, अब फॉर्मल्डिहाइड आ जाएगा तो आपके क्वेश्चन मार्क लग जाएगा, तो आप क्या करेंगे उस टाइम पे, फॉर्म वर्ड आ रहा है यानी कि सिर्फ एक कार्बन होगा उसमें, एक कार्बन होगा सी एच टू, एक कार्बन का aldehyde formaldehyde, C H two और डबल बॉन्ड ओ, ये हो जाएगा हमारे पास फॉर्मल्डिहाइड। इसे हम सी एच ओ भी लिखते, इस तरह लिखते हैं, एच सी एच ओ भी लिखते हैं, ठीक है। डबल बॉन्ड ओ क्यों शो कर रहे हैं, ताकि हम उसे दिखा सकें अच्छे से।
प्लस अब इसमें हमने ऐड ऑन कर देंगे ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट, क्योंकि हम एल्डिहाइड और कीटोन दोनों को ही, यहाँ ध्यान दीजिए, आपको यहाँ पे क्या ध्यान देना था, यहाँ पर ये जो चीज़ थी किसके लिए थी, एल्डिहाइड के लिए भी थी और कीटोन के लिए भी थी। तो एल्डिहाइड और कीटोन का अगर हम आर एम जी एक्स से रिएक्शन करवाते हैं तो हमें मिल जाता है alcohol दोनों के केसेस में। तो यहाँ पर भी क्या है, अभी एल्डिहाइड है, तो इसका अगर हम करवा दें रिएक्शन हमारे ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट यानी कि C H three M G B R से, ठीक है। ये जो इथाइल alcohol है इसमें हमें क्या करना है, इथाइल यानी कि दो कार्बन का alcohol, एक कार्बन और बढ़ाना है क्योंकि फॉर्मल्डिहाइड में तो सिर्फ एक ही कार्बन है, तो यहाँ पर हम सी एच थ्री लिखेंगे क्योंकि हमें एक कार्बन बढ़ाना है, ठीक है। आर में आप कुछ भी लिख सकते हैं, ये आपकी मर्जी होगी। इसमें ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट है ये। अब क्या हो जाएगा रिएक्शन में, ये टूटेगा, ओके, यहाँ पर ये बन जाएगा पॉजिटिव, ये बन जाएगा नेगेटिव, ये वाला बॉन्ड सिर्फ एक बॉन्ड टूटेगा, ये नेगेटिव बन जाएगा और ये बन जाएगा पॉजिटिव, ओके। अब देखिए क्या होता है, ये जो सी एच थ्री है ये वाला, ये बन जाएगा अब सी एच, यहाँ पर क्या बन जाएगा देखिए ध्यान से, सी एच जो है पॉजिटिव था तो उसके पास आएगा नेगेटिव पार्ट, है ना, तो ये सी एच टू के पास यहाँ पे लिख देते हैं हम सी एच थ्री। अब ये डबल बॉन्ड सिंगल हो गया है, यहाँ ओ है और ओ एम जी के साथ जुड़ गया है, O M G B R के साथ, इतना समझ में आ गया। अब क्या होगा इसका हाइड्रोलिसिस, एच ओ एच, और हाइड्रोलिसिस के पास हम हमेशा याद, याद रखिएगा एच आयंस भी ऐड ऑन करते हैं, तो यहाँ पर ये ओ नेगेटिव हो जाएगा, इतना समझ में आ गया, ये नेगेटिव हो जाएगा और यहाँ से ये पॉजिटिव पार्ट टूट जाएगा। हाइड्रोलिसिस करने से क्या होगा, C H three C H two और ओ जो होगा ये वाला बॉन्ड तोड़ देगा और यहाँ पे बन जाएगा एच, एक हाइड्रोजन जो होंगे यहाँ से एच जो होंगे इसके पास चले जाएंगे, ओके। और एम जी बी आर जो होगा अपना प्रोडक्ट बनाता है M G B R O H, है ना, ये हमने किया था पहले भी। C H three C H two O H जो कि हमें बनाना था इथाइल alcohol, वो बन चुका है दो कार्बन का alcohol, ओके। अब इसी तरह का एक और क्वेश्चन है, एसिटल्डिहाइड को हमें कन्वर्ट करना है आइसोप्रोपाइल alcohol में। पहले इनके स्ट्रक्चर बना ली कीजिएगा ताकि आपको ज़्यादा क्लियर हो जाए। एसिटल्डिहाइड यानी कि दो कार्बन का है अल्डिहाइड, ये होगा सी एच थ्री, इसे हमें आइसोप्रोपाइल में तीन कार्बन का, और यहाँ पर क्या होगा एल-, अल्कोहलिक ग्रुप होगा O H, C H three C H three, है ना। फिर ये क्या होगा, अब ये बन गया हमारे पास, हमें यहाँ पे क्या करना है, एक और कार्बन ऐड ऑन करना है, यहाँ पर एक कार्बन और ऐड ऑन करना है और इससे तो हम बना ही सकते हैं alcohol, तो ये हम कर सकते हैं, है ना। इसे भी हम क्या करेंगे, ग्रिग्नार्ड्स रिएजेंट की हेल्प से करेंगे। यहाँ पर हम एक कार्बन का यानी कि C H three M G B R ले लेंगे क्योंकि एक ही कार्बन हमें बढ़ाना है, है ना। ये फिर से टूट जाएगा, सी एच थ्री हमेशा पॉजिटिव, अ, नेगेटिव में और ये टूटेगा पॉजिटिव में, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, एक ही बॉन्ड टूटा है अभी।
देखिए क्या होता है सी एच थ्री अब यहाँ पर जो सी है, यहाँ पॉजिटिव पार्ट है, यानी कि एक सी एच थ्री आ जाएगा यहाँ पे। यहाँ पर ओ के साथ कौन आएगा? यहाँ पे एच हो जाएगा ओ के साथ आ जाएगा एम जी बी आर अभी जो एम जी बी आर है इसे हमें क्या करवाना है? हटाना है। इसका हाइड्रोलिसिस करा देंगे एच ओ एच और एच I N डाल के। तो ये क्या हो जाएगा अब? C H three C H C H three और यहाँ पर आ जाएगा सी के साथ ऑक्सीजन और एच क्योंकि यहाँ से हाइड्रोजन आ जाएगा और ये ओ एच इस B R M G B R के साथ बनाता है M G B R O H ये हम कर चुके हैं, है ना? तो हाइड्रोलिसिस हम करवाई इसलिए रहे हैं ताकि ये एम जी बी आर निकल जाए, जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें चाहिए सिर्फ ओ एच ओ का पार्ट चाहिए जो एच के साथ मिलकर बनाएगा alcohol, ठीक है? तो ये बन गया हमारे पास आइसोप्रोपाइल alcohol. कैसे? अगर ये सी एच थ्री जो यहाँ पर है इसे हम यहाँ लिख दें, है ना, इसे हटा करके, तो ये क्या बन गया अभी आइसोप्रोपाइल alcohol. ऐसे लिखे ऐसे लिखे आइसोप्रोपाइल alcohol ही रहेगा। नेक्स्ट है एसीटोन को हमें कन्वर्ट करना है टर्ट ब्यूटाइल alcohol में। एसीटोन यानी कि तीन कार्बन का ketone, okay, C H three C H three, इसे हमें टर्ट ब्यूटाइल alcohol में कन्वर्ट करना है। तो ये देखिए यहाँ पे क्या होगा, टर्शरी बन रहा होगा, तो यानी कि यहाँ पर भी सी एच थ्री होगा और यहाँ पे C H three C three और यहाँ पे ओ एच होगा। तो यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा इस पोजीशन में हमें क्या करना है, सिर्फ एक ओ एच लेके आना है, तो ये बन जाएगा टर्ट ब्यूटाइल alcohol. तो ये इसको करने के लिए भी हमें सिर्फ एक C H three M G B R की ज़रूरत होगी और C H three M G B R क्या हो जाएगा यहाँ पर, ये भी पॉजिटिव नेगेटिव, ये हो जाएगा नेगेटिव और ये हो जाएगा पॉजिटिव, और यहाँ पर ये बना देंगे अब, अब ये बना देंगे सी एच थ्री सी, यहाँ पर लिख देती हूँ इसको मैं, C H three C double bond अब हो जाएगा सिंगल, यहाँ पर हो जाएगा अब पॉजिटिव है तो यहाँ जाएगा C H three O M G B R और यहाँ पर C H three as it is. इसका हम करवा देंगे हाइड्रोलिसिस एच ओ एच और एच I N की प्रेजेंस में C H three C H three C C H three और ये C H three as it is रहेगा। हाइड्रोलिसिस में होने से M G B R M G O H B R बना लेगा और ओ एच आ जाएगा यहाँ पर, जो कि हमें बनाना था टर्ट ब्यूटाइल alcohol. ये वाला कार्बन एक दो तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए टर्ट, और ब्यूटाइल इनकी चार कार्बन है और अल्कोहलिक ग्रुप इसमें है, तो टर्ट ब्यूटाइल alcohol बन गया। नेक्स्ट है एसीटोन को हमें कन्वर्ट करना है two phenyl propane two ol में। एसीटोन होता है तीन कार्बन का कीटोन, सी एच थ्री और सी एच थ्री, इसे बनाना है हमें two phenyl propane two ol, यानी कि मेन चेन कौन है, प्रोपेन है और उसमें दो वाली पोजीशन में फिनाइल ग्रुप अटैच है। देखिए यहाँ पर ये है हमारे पास प्रोपेन और ये टू ओल यहाँ पर हो जाएगा ओ OH और टू पोजीशन में क्या है हमारे पास, फिनाइलिक ग्रुप भी है, ये वाला, ठीक है। ये बनाना है हमें, इससे बन जाएगा। बस हमें क्या करना है, यहाँ पे बेंजीन ग्रुप लेना है। यहाँ पर हम रिएक्शन क्या करेंगे, यानी कि यहाँ हम लेंगे बेंजीन रिंग और एम जी बी आर, ये रिएक्शन अपने आप हो जाएगी, ठीक है। सिर्फ बेंजीन रिंग ही तो ऐड ऑन करनी है, ये रिएक्शन फिर देखना अपने आप हो जाएगी। ये हो जाएगा नेगेटिव, ये खुद काम करो फटाफट फटाफट, positive negative C S three C double bond का सिंगल हो जाएगा O M G B R, यहाँ पर जुड़ जाएगा सी एस थ्री, यहाँ पर हमारे पास बेंजीन रिंग। अब इसका हम करवा देते हैं हाइड्रोलिसिस, ठीक है। हाइड्रोलिसिस कराते ही क्या हो जाएगा, H ions and H O H, और हाइड्रोलिसिस कराते ही क्या हो जाएगा, ये एम जी, ये बन जाएगा अब हमारे पास C H three C C H three, यहाँ पर हो जाएगा ओ एच और ये बन जाएगा बेंजीन रिंग, जो कि मैं बनानी थी। दो वाली पोजीशन में फिनाइल ग्रुप है और ये क्या है, प्रॉप इन, और इसके साथ टू पोजीशन में ऑल यानी कि alcohol अटैच है, ठीक है। अब उसी तरह है फॉर्मल्डिहाइड को कन्वर्ट करना है बेंजाइल alcohol, इसे आप खुद कीजिएगा, ये आपका होमवर्क है, ठीक है, ये आप कर सकते हैं, है ना। इसे खुद कीजिएगा तभी आपको आएगा, नहीं आ रहा तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि आपको नहीं आया, तो मैं आपके लिए सॉल्यूशन आपको भेज दूँगी, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ एंड कमेंट कीजिएगा अगर आपको कोई डाउट है तब भी कीजिएगा, एंड subscribe the channel. अगर आप चाहते हैं मेरे चैनल की जो updates हैं आप तक पहुँचे तो आप bell icon भी प्रेस कर सकते हैं। Thank you and good bye.